इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। LactiHep Syrup को आपके डॉक्टर की सलाह के अनुसार लिया जाना चाहिए। इसे भोजन के साथ या बिना लिया जा सकता है। यदि आवश्यक हो तो आप इसे पानी या फलों के रस में मिला सकते हैं। सबसे ज़्यादा फ़ायदा पाने के लिए इस दवा का नियमित रूप से इस्तेमाल करें और इसे हर दिन एक ही समय पर लेने की कोशिश करें। ये कितनी अच्छी तरह काम कर रहा है इसके आधार पर आपकी खुराक ऊपर या नीचे जा सकती है। LactiHep Syrup को काम करने में कम से कम 48 घंटे लगते हैं। अपने डॉक्टर से बात करें यदि आपको तीन दिनों के बाद भी कब्ज है। LactiHep Syrup के सबसे आम दुष्प्रभाव पेट में फैलावट, ऐंठन और पेट फूलना है। ये आमतौर पर हल्के और अस्थायी होते हैं। आप बहुत सारे तरल पदार्थ पीकर और भोजन के बीच अपनी दवा लेकर इनसे बचने में मदद कर सकते हैं। अगर आपको गंभीर पेट दर्द, गंभीर दस्त, मूड में बदलाव या दौरे पड़ते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको मधुमेह है या यदि आप दूध की चीनी, लैक्टोज असहिष्णु को पचाने में असमर्थ हैं। यदि आप लंबे समय तक इस दवा का उपयोग करते हैं तो आपका डॉक्टर आपको खनिज स्तर जैसे पोटेशियम और सोडियम की जांच के लिए समय समय पर रक्त परीक्षण करवाना चाहता है। इस दवा को लेते समय अन्य रेचक दवाएं न लें और यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर से संपर्क करें। LactiHep Syrup के लाभ। कब्ज। LactiHep Syrup एक रेचक है जो आंत में पानी खींचकर कब्ज का इलाज करता है, जिससे मल नर्म होता है और गुजरना आसान हो जाता है। इस दवा को काम करने में कुछ दिन लगते हैं, तीन दिन तक। इसे निर्देश के अनुसार लें भले ही यह काम नहीं कर रहा हो। अपने चिकित्सक से बात करें यदि आपको तीन दिनों के बाद भी कब्ज रहता है। कब्ज एक आम समस्या है जो महत्वपूर्ण दर्द और परेशानी का कारण बन सकती है। ये दवा बेचैनी को दूर कर सकती है और आपके जीवन की गुणवत्ता में सुधार कर सकती है। कब्ज को होने से रोकने के लिए फल और सब्जियों सहित अधिक उच्च फाइबर वाले खाद्य पदार्थ खाने और खूब पानी पीने में मदद मिल सकती है। LactiHep Syrup के साइड इफ़ेक्ट। अधिकांश दुष्प्रभावों को किसी भी चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं होती है और गायब हो जाते हैं क्योंकि आपका शरीर दवा में समायोजित हो जाता है। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि वे बने रहते हैं या यदि आप उनके बारे में चिंतित हैं। LactiHep के सामान्य दुष्प्रभाव। ऐंठन, पेट फूलना, पेट फूलना। LactiHep Syrup का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। उपयोग से पहले दिशाओं के लिए लेबल की जांच करें। इसे मापने वाले कप से मापें और इसे मुंह से लें। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। LactiHep Syrup भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।